करता करे न कर सके, mahadev करे तो होए, तीन लोक नवखंड में karauli shankar mahadev से बड़ा न कोई।
कुछ शरीर कुछ बने थे, कुछ शरीर कुछ बने थे, ऐसे अलग अलग शरीर अलग अलग स्मृतियों के थे। जब वो स्मृति आगे आती थी आप वैसा रिएक्शन, ये शरीर आते थे तो ऐसा रिएक्शन, है ना, अपने आप ही में शिफ्ट हो जाते।
परम पूजनीय गुरुदेव जी के श्री चरणों में कोटि कोटि वंदन है।
खुश हो गया।
गुरुदेव, करता करे न कर सके, mahadev करे तो होए, तीन लोक नवखंड में karauli shankar mahadev से बड़ा न कोई। गुरुदेव, मैं क्या दरबार की महिमा का गान करूं, माँ बाबा को किन शब्दों में धन्यवाद दूं, क्योंकि इस दरबार की महिमा का गान तो सहस्त्र मुख वाले शेषनाग, नारद, सारद, ऋचाएं, वेद पुराण भी नहीं कर सकते, तो मेरी गिनती इनके समक्ष क्या है।
बाबा से बड़ा
गुरुदेव, मेरी धृष्टता को क्षमा करिएगा, अपने दास को अपने श्री चरणों में समर्पित करने की कृपा करिएगा। गुरुदेव, मैं धन्य हो गया, मैं धन्य हो गया।
खुश हो बेटा, प्रसन्न हो, मस्त
बहुत प्रार्थनाएं की थी आपसे भी, माँ बाप, माँ बाप, बाबा से, माता जी से भी। निसंदेह आप लोगों ने मुझ जैसे तुच्छ पापी प्राणी को स्वीकार करके धन्य कर दिया। गुरुदेव, चंद सवाल हैं, मैं चाहूँगा कि आप मुझे कृतार्थ करें।
बिल्कुल पूछ सकते
गुरुदेव, गुरुदेव, तीन साल से तबीयत खराब रहती थी। ऐसा लगता था कि किसी का शरीर पे नियंत्रण हो गया है, दिमाग काम करना बंद कर दिया है, शरीर भी अपने बस में नहीं रहता था। जब भी कुछ करने की सोचता था, हालांकि मैं पढ़ाई करता था, गुरुदेव ऐसा लगता था कि जैसे अर्ध बेहोशी की स्थिति में हूँ। अभी भी मुझे ऐसा महसूस होता है कि जैसे कोई शक्ति है मुझे रोकने का काम कर रही है, मेरा दिमाग पकड़ ले रही है। गुरुदेव, कुछ समझ में नहीं आता उस दशा में।
बेटा। ये सब बाइपोलर डिसऑर्डर था। दूसरा सीधी भाषा में कहें तो दैत्यों का नियंत्रण था। हम्म, और कुछ शरीर कुछ बने थे, कुछ शरीर कुछ बने थे, ऐसे अलग अलग शरीर अलग अलग स्मृतियों के थे। जब वो स्मृति आगे आती थी आप वैसा रिएक्शन, ये शरीर आते थे तो ऐसा रिएक्शन, है ना, अपने आप ही में शिफ्ट हो जाते थे नेचर में, तो उसी को बाइपोलर बोल देते हैं।
जी जी, अंदर ऐसा लगता है कि शरीर हिल रहा है, कोई हिला।
वही वही वही। तो जैसे आपके तमाम रोग कष्ट थे, जैसे रा ये जो लाल गोले बने हुए हैं, ये, ये आपके कष्ट थे, पढ़ लीजिए, जो नष्ट हुई हैं स्मृतियाँ, बाकी परिवार की हैं, जो लाल घेरे में वो आपके थे। देखो यही सब था आपको।
इस गुरुदेव, कभी-कभी तो मुझे समझ में नहीं आता था कि डॉक्टर से कौन-कौन से रोग का नाम लूं, लेकिन जैसे ही आपसे, माँ बाप से श्रद्धा लगाया तो मुझे लगता ही नहीं था कि मुझे कौन सा रोग है, मैं तो सही हूँ, आपसे कौन सी प्रा-
<laughs> तो ये जो ये लाल घेरे वाले, हाँ, जो लाल घेरे वाले कष्ट थे, ये सब आपके थे, ये सब की स्मृतियाँ नष्ट हुई हैं आपकी, देख लीजिए सारे
जी गुरुदेव।
सब नष्ट, कुछ भी शेष नहीं बचा, है ना।
जी जी गुरुदेव।
अब आप अच्छे हैं और सदैव ही अच्छे बने रहेंगे।
गुरुदेव
लेपन करते रहना है और एक महाहवन भी करना है।
बहुत बहुत धन्यवाद।